Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, बहुत सारे लोग हैं जो कि अपने bike और scooter को बहुत ही कम चलाते हैं, महीना में 200, 300 या 400 किलोमीटर ही चला पाते हैं। और ऐसे ही एक शख्स है दीपेन पाल जी, इन्होंने Instagram में मुझे मैसेज करके एक सवाल पूछा है। सवाल ये है, मेरा bike ज़्यादा चलता नहीं है, service सेंटर वाले बोलते हैं तीन मंथ में service करो चाहे bike चले या नहीं, क्या तीन मंथ में service करना ज़रूरी है या जब service करने जितना चले तभी service करूँ bike की? मेरा T V S R T R two hundred है bike. फ्रेंड्स, इनका जो सवाल है ये बहुत ज़्यादा जेन्युइन है, क्योंकि मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि जब से मैंने B M W G three ten R bike खरीदा है तो जो मेरा bike है बजाज एवेंजर 150, इसका रनिंग बहुत ही ज़्यादा कम हो गया है। और वैसे भी बहुत सारे लोग होते हैं जिन्हें टाइम ही नहीं मिलता bike और scooter को ज़्यादा चलाने का। तो इस तरह के सिचुएशन में हमें अपने bike और scooter की सर्विसिंग कितने किलोमीटर में या कितने महीने चलाने के बाद करा लेनी चाहिए, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। साथ ही अगर इस तरह का आपका कोई भी डाउट है तो आप Instagram में मैसेज करके मुझे पूछ सकते हो। MECHANICAL TECH HINDI के नाम से Instagram आईडी है, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही Instagram में चैनल को फॉलो जरूर से कर ले, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फिर देखिए, सिंपल सी बात यह है कि अगर आप अपने कम चलने वाली bike या scooter को पाँच सौ हज़ार किलोमीटर ही चली है और उसे आप हर दो महीने तीन महीने में सर्विसिंग करा लेते हो तो ऐसा करके आप पैसे के बर्बादी ही कर रहे हो। ऐसे करके अगर लार्ज स्केल पे देखा जाए तो bike या scooter के इंजन को कोई फायदा नहीं पहुंचता है। लेकिन हाँ, अगर आप बहुत ज़्यादा देर भी कर देते हो तो उससे नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसलिए बेस्ट ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि कितना किलोमीटर सही है या कितना महीना सही है। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कि कम चलने वाले bike या scooter को एक service से दूसरे service के बीच में क्या-क्या चेक कर लेना चाहिए, और फिर मैं आपको बता दूंगा कि वारंटी से जुड़ा हुआ इसका क्या मसला है। अब देखिए, किलोमीटर की बात करें तो मैं आपको रिकमेंड यही करने वाला हूं कि आपको हमेशा हर तीन हज़ार से चार हज़ार किलोमीटर तक अपने bike या scooter को चलाने के बाद सर्विसिंग करा लेना चाहिए। ये ज़्यादा बेहतर होता है। हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ में नहीं कराए पैसा के बर्बादी होता है। लेकिन फिर भी अगर तीन हज़ार, चार हज़ार भी आप नहीं चलाते हो तो मैं आपको मंथ वाइज, महीने वाइज ये रिकमेंड करने वाला हूँ कि आपको नौ से दस महीने में एक बार ज़रूर से अपने bike और scooter की अच्छी तरह से सर्विसिंग करा लेना चाहिए। तो मंथ वाइज नौ से दस महीना, और अगर हम लोग किलोमीटर वाइज जोड़े तो तीन से चार हज़ार किलोमीटर, ये ज़्यादा बेहतर होता है। जैसे कि मैं अपना फिर से बता दूं अपना कि मैं पहले बजाज एवेंजर अपने bike की क्या करता था कि हर तीन महीने में सर्विसिंग करा लेता था, लेकिन चूंकि अभी रनिंग बहुत ज़्यादा कम हो गया है तो छः महीने गुजर गए हैं, अभी तक मैंने सर्विसिंग नहीं कराया है। कुछ और दिनों के बाद थोड़ा और चलाने के बाद मैं सर्विसिंग करा लूँगा, क्योंकि फालतू का मैं पैसे बर्बाद नहीं करना चाहता हूँ सर्विसिंग के मामले में। लेकिन देखिए सर्विसिंग भले आप नहीं कराए, लेकिन देखिए कुछ चीज़ ज़रूरी होती है जो कि चेक करना ज़रूरी होता है टाइम टाइम से। तो अगर आपके bike और scooter की जो रनिंग है वो बहुत ही कम है तो सबसे पहले तो आप Engine Oil का लेवल को चेक करें कि कहीं Engine Oil का जो लेवल है वो कम तो नहीं हो गया, क्योंकि अगर Engine Oil कम होगा तो कम रनिंग वाले bike और scooter के इंजन को भी नुकसान हो जाता है। तो बेस्ट ये है कि हर दो तीन महीने में या कम से कम हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद आप अपनी गाड़ी का जो Engine Oil का लेवल है उसे ज़रूर से चेक कर ले, अगर कम है तो टॉप अप कर ले। वैसे Engine Oil के लेवल को कैसे चेक किया जाता है इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके बाद आपको चेन को भी चेक करना चाहिए कि चेन ज़्यादा ड्राई नहीं हो जाए, ज़्यादा सूखा नहीं हो जाए, इससे भी पावर का लॉस होता है और भी नुकसान होता है, जो कि मैंने पिछले वीडियोज़ में आपको बताया भी है। तो चेन को आपको हर सात सौ आठ सौ किलोमीटर में एक बार लुब्रिकेट कर लेना चाहिए। आप खुद से लुब्रिकेट कर सकते हो, बहुत ही आसान है, वीडियो मैंने बनाया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके बाद आपको रेगुलर बेसिस में जो tyre है उसके अंदर भी जो हवा का एयर का जो प्रेशर है उसे भी चेक कर लेना चाहिए, भले सर्विसिंग नहीं कराओ लेकिन ये सब आपको काम करना है। इसके अलावा जो air filter होता है उससे भी आपको करीब करीब समझ लो अब हज़ार बारह सौ किलोमीटर के बीच में एक बार अगर बहुत कम चलती है तो Clean करा लेना चाहिए, air filter को साफ करा लेना चाहिए। एक और चीज़ मैं यहाँ पे रिकमेंड करने वाला हूँ आपको कि आपको देखिए यहाँ पे जो ब्रेक्स है उन्हें भी adjust करा लेना चाहिए। ऐसा नहीं कि इतने लंबे समय तक brake का प्रॉब्लम हो रहा है और आप चलाए जा रहे हो कि नहीं छोड़ो हो जाओ, जब सर्विसिंग होगा तब brake adjust करा लेंगे, बहुत मुश्किल नहीं है, brake को भी adjust करा लेना चाहिए। तो ये कुछ छोटे मोटे काम है जो कि सर्विसिंग नहीं कराने के बावजूद आपको टाइम टाइम पे रेगुलर इंटरवल पे करा लेना चाहिए, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब मैं यहाँ पे वारंटी से जुड़ा हुआ जो मसला वही बता देना चाहता हूँ कि देखिए अलग-अलग गाड़ियों में अलग-अलग वारंटी होता है, किसी में दो साल, किसी में तीन साल, किसी में अस्सी हज़ार किलोमीटर, किसी में एक लाख किलोमीटर। तो देखिए अगर आपकी जो गाड़ी है वो वारंटी पीरियड में है और आपकी गाड़ी बहुत ही कम चलती है, फिर भी अगर आपको वारंटी चाहिए तो ये ज़रूरी होता है कि टाइम टाइम से कंपनी ने जितना भी रिकमेंड किया है, पैंतालीस दिन, साठ दिन या तीन महीना, जो भी रिकमेंड किया है, आपको उसी टाइम पे कम चलने वाली bike और scooter को भी सर्विसिंग ऑथोराइज service सेंटर से करा लेना होता है, तभी आपको जो वारंटी है वो मिल पाता है। तो वारंटी पीरियड तक कम चलने वाले bike और scooter को भी जो टाइमली जो कंपनी के द्वारा रिकमेंडेड जो भी इंटरवल है वहां पर सर्विसिंग कराना जरूरी होता है। ये पॉइंट भी मैं क्लियर करना चाहता हूं। बाकी आप पाँच सौ, आठ सौ, हज़ार किलोमीटर में फालतू का सर्विसिंग करा के किसी मैकेनिक के चक्कर में या अपना खुद का कोई भी थॉट है उस चक्कर में सर्विसिंग करा के पैसों की बर्बादी नहीं करें। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पे नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.